Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript के कंसेप्ट्स को बिगिनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं list in HTML के बारे में कि आप लोग HTML के अंदर लिस्ट कैसे बना सकते हो। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट होता है ये, इसको बहुत ईजीली हम समझ सकते हैं। तो बेसिकली आपके पास दो टाइप की लिस्ट होती है, एक होती है आपके पास अनऑर्डर्ड लिस्ट, एक होती है ऑर्डर्ड लिस्ट। जब आप देखते हो ना बुलेट पॉइंट्स, बुलेट पॉइंट्स आपके बेसिकली अनऑर्डर्ड लिस्ट होते हैं। आपने ऐसी चीज़ें देखी होंगी बहुत बार, जैसे कि ग्रोसरीज, और इसके अंदर आपके पास बहुत सारे फ्रूट हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल सपोज करो एप्पल और बनाना एंड ग्रेप्स। तो ये आपके अनऑर्डर्ड लिस्ट है। इस टाइप की लिस्ट को अगर आप लोगों को अपने HTML अपनी वेबसाइट्स के अंदर बनाना है तो आप कैसे बना सकते हो, उसके लिए हम यूज़ कर रहे होते हैं ul टैग का। ul टैग बेसिकली मतलब होता है अनऑर्डर्ड लिस्ट, और इसके अंदर आप लोग मल्टीपल li आइटम्स बताते हो, ठीक है, लिस्ट आइटम्स। तो ul का मतलब होता है अनऑर्डर्ड लिस्ट, li का मतलब होता है लिस्ट आइटम्स। एक ul के अंदर आप जितने मर्जी li's बता सकते हो और उनसे आप लोगों के मल्टीपल लिस्ट आइटम बनते जाएंगे। इनको जरा कोड में देखते हैं। तो ये हमारा कोड था लास्ट वीडियो के अंदर, हमने देखा था किस तरीके से आप लोग इमेजेस के साथ काम करते हो। और इसी के अंदर मैं काम करता हूँ, एक नई फाइल बना लेते हैं और इसका नाम दे देते हैं let's say school dot H T M L, alright. और इसके अंदर हम अपना कोड करने वाले हैं, इसका नाम दे देते हैं माई स्कूल। तो अब यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जितने भी सब्जेक्ट्स हैं वो सारे सारे दिख जाएं। तो एक एच टू बना लेते हैं यहाँ पे, माई सब्जेक्ट्स, और इसके अंदर मैं एक लिस्ट बनाना चाहता हूँ जिसके अंदर मेरे सारे के सारे सब्जेक्ट्स लिखे होंगे। तो उसके लिए हमने देखा था ul, ये होता है आपका अनऑर्डर्ड लिस्ट। हिट करेंगे टैब, और इसके अंदर हम डिफरेंट डिफरेंट एल आईज बना सकते हैं। तो li, ये हमारा पहला li हो गया, इसके अंदर हम सब्जेक्ट बना लेते हैं, सपोज करो मैथमेटिक्स। उसके बाद हम करेंगे कमांड एंटर या कंट्रोल एंटर करेंगे विंडोज़ के अंदर, उससे हमारा क्या होगा, हम अपने आप ही नई लाइन में आ जाएंगे। देख रहे हो मैं बीच में था यहाँ मैथमेटिक्स के, अगर मुझे एक नई लाइन में आना होता तो मुझे क्या करना पड़ता, एंटर दबाने के लिए मुझे li के एंड पे जाना पड़ता एंड देन एंटर दबाना पड़ता। लेकिन अगर आप लाइन के किसी भी बीच वाली जगह पे हो और आपको एक नई लाइन में जाना है इसके नीचे, तो आप कर सकते हो कमांड एंटर, इससे एक नई लाइन बन जाएगी और आप इस नीचे वाली लाइन में आ जाओगे, ठीक है। तो एक छोटी सी ट्रिक है जिससे कि काफ़ी सारा टाइम बच जाता है। देन एक और li बना लेते हैं यहाँ पे और इसके अंदर लिख देते हैं let's say English and then command enter, और एक और li बना लेते हैं, इसके अंदर लिख देते हैं लेट्स से फिजिक्स। तो ये हमारे सब्जेक्ट्स हो गए। अब हम क्या करेंगे, इनको सेव करेंगे एंड देन रन करेंगे। लेकिन आपको दिख रहा है मुझे बार बार सेव करना पड़ रहा है एंड देन अपने ब्राउजर के ऊपर जाके बार बार रन करना पड़ रहा है। इस चीज़ को बार बार ना करना पड़े, आपके ब्राउजर के अंदर अपने आप ही चीज़ें रिलोड हो जाएँ, उसके लिए हम क्या करेंगे, एक एक्सटेंशन का डाउनलोड करेंगे। तो एक्सटेंशन वाले टैब में आएंगे, ये हमारा एक्सटेंशन का टैब है यहाँ पर, और इसके अंदर सर्च करेंगे लाइव सर्वर, एंटर, और इसे लोड होने देते हैं। तो ये वाला देख रहे हो एक्सटेंशन जिसके ऊपर 25 मिलियन डाउनलोड है, इसको हम कर लेते हैं इंस्टॉल, और ये हमारी इंस्टॉल हो गई है। तो इससे होगा क्या ना कि आपको एक नीचे गो लाइव वाला बटन मिल जाएगा, यहाँ पर देख रहे हो, और इस पर हवर कर रहे हैं तो लिखा रहा है click to run live server. तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा एक लाइव सर्वर ओपन हो जाएगा हमारे लोकल होस्ट के ऊपर ही। ये देख रहे हो, ये लोकल होस्ट का आईपी एड्रेस होता है one two seven dot zero dot one, और इसके पास हमारा 0 ये वाला पोर्ट ओपन हो गया और इसके ऊपर हमारी ये वाली वेबसाइट लोड हो गई है। अगर आप लोगों को ये समझ नहीं आ रहा कि ये लोकल होस्ट आईपी एड्रेस और ये पोर्ट क्या होता है तो इसकी टेंशन मत लो। ये सब हम देख रहे होंगे जब हम नोड जेएस वगैरह देख रहे होंगे, इस कोर्स में तो नहीं लेकिन आने वाले कोर्सेज के अंदर नोड जेएस भी पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो इसके अंदर देख रहे हो हमारी यहाँ पर वेबसाइट लोड हो गई है। ये हमारा हेडर टैग है और ये हमारे लिस्ट आइटम्स हैं जो कि एक अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर, बुलेट लिस्ट के अंदर आप लोगों को दिख रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी अनऑर्डर्ड लिस्ट काम करती है, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। इसके अंदर हम फर्दर नेस्टिंग भी समझ रहे होंगे कि आप लोग कैसे मैथमेटिक्स के अंदर फर्दर और चीज़ें डाल सकते हो। सपोज करो सब्जेक्ट्स के अंदर आपको टॉपिक्स डालने हैं तो मैथमेटिक्स के अंदर अलग टॉपिक्स होंगे, इंग्लिश के अंदर अलग, फिजिक्स के अंदर अलग, तो उसके लिए हमें नेस्टिंग करनी पड़ती है। लेकिन वो समझने से पहले हम समझते हैं कि अनऑर्डर्ड लिस्ट के अलावा जो ऑर्डर्ड लिस्ट होती है वो कैसे काम करती है। तो हमारे पास एक ऑर्डर्ड लिस्ट OL टैग होता है। OL मतलब ऑर्डर्ड लिस्ट, UL मतलब अनऑर्डर्ड लिस्ट। दोनों के अंदर जो लिस्ट आइटम होते हैं वो हमारे LI ही होते हैं। यहाँ पर हमारा बस UL से OL हो गया, बाकी पूरा का पूरा सेम है। इसके अंदर कुछ कुछ एट्रीब्यूट भी होते हैं, हम एक एक करके सारे एट्रीब्यूट्स भी समझ रहे होंगे। इनकी हेल्प से हमें डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनैलिटी मिलती है हमारे इस OL टैग को। लेकिन पहले देखते हैं OL टैग कैसे काम करता है। तो पहले मैं इसको वापस ले आता हूँ अपने फाइल एक्सप्लोरर के ऊपर ही, और हम चाहें तो यहाँ पर UL की जगह सीधा लिख सकते हैं OL, यहाँ पर OL और यहाँ भी OL, और इसको फिर सेव करते हैं। मैंने आपको वैसे लास्ट वीडियो में बताया था कि सेव करने की जरूरत नहीं है बार बार, आप फाइल के अंदर जाके ऑटो सेव ऑप्शन को ऑन कर सकते हो, इससे आप लोगों की बार बार ऑटो सेव होती रहेगी फाइल, ठीक है। तो अब हमें ना तो सेव करने की जरूरत है, ना हमें अपने ब्राउजर के अंदर आके रिलोड करने की जरूरत है। जैसे ही मैंने इसको OL किया और मैं अपने ब्राउजर में आऊँगा तो यहाँ पर देख रहे हो ये अपने आप ही डॉट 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 जो बुलेट पॉइंट्स है उनसे अपने आप ही ये 1 2 3 में आ चुका है, देखिए। तो इस तरीके से हमारी ऑर्डर्ड लिस्ट काम करती है। आप इसके अंदर फर्दर और नेस्टिंग भी कर सकते हो। हमने बात की थी नेस्टिंग की। नेस्टिंग के लिए आपको करना क्या होता है ना, आपको एक LI में आना है। सपोज करो मुझे चाहिए मैथमेटिक्स के अंदर फर्दर सब्जेक्ट्स और चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैथमेटिक्स के अंदर आऊँगा और जब मैंने LI के बाद लिख दिया कि इसके अंदर क्या डेटा है तो इसके अंदर मैं नेस्टिंग कर सकता हूँ। इसके लिए मैं मैथमेटिक्स की बात करूँगा एंटर, और यहाँ पर मैं फर्दर और एक और लिस्ट बना सकता हूँ। तो सपोज करो मुझे मैथमेटिक्स के अंदर फर्दर एक और लिस्ट बनानी है जो कि एक और ऑर्डर्ड लिस्ट है जिसके अंदर मेरे सारे सारे टॉपिक्स लिखे होंगे मैथमेटिक्स के। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा OL। उसके बाद एक चीज़ और कर सकते हो आप एमेट के अंदर, विच इज़ ये ग्रेटर देन साइन, और उसके बाद आप लिख सकते हो LI मल्टीप्लाई बाय 3 और इसके बाद एंटर हिट करोगे तो यहाँ पर आप देख रहे हो अपने आप ही OL और LI काफ़ी सारे लिखे आ गए हैं और हमारा जो कर्सर है वो अपने आप ही यहाँ पर बीच में आ गया। इसके अंदर मैं चीज़ें लिख सकता हूँ, सपोज करो इंट्रोडक्शन टू इंटीग्रल्स। इसके बाद अगर मैं टैब हिट करूँगा ना तो देखना क्या होगा, सिर्फ मैं टैब हिट करूँगा मेरा अपने आप ही LI वाले टैग के अंदर कर्सर आ गया है। इसके अंदर हम लिख सकते हैं डिफ्रेंशिएशन और उसके बाद हम टैब हिट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा परमुटेशंस। तो इसको अगेन सेव करने की जरूरत तो है नहीं, अपने आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पर चेंजेस अपने आप ही रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। तो इतना आसान था, इस सर्वर की हेल्प से आप लोगों को रिलोड वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। और आपको दिख रहा होगा कि किस तरीके से आप लोगों की नेस्टिंग काम कर रही है। आप लोग चाहो तो ऐसे ऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर ऑर्डर्ड लिस्ट के बजाय अनऑर्डर्ड लिस्ट को भी नेस्ट कर सकते हो, एंड सिमिलरली अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर आप ऑर्डर्ड लिस्ट को नेस्ट कर सकते हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो सपोज करो मुझे इंग्लिश के अंदर चाहिए अनऑर्डर्ड लिस्ट, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, unordered list U L and then this greater than equal to sign and then L I and then multiply by let's say 4 and then hit enter.
तो इससे क्या होगा, अपने आप ही एमेट ने यहाँ पर ऑटो कंप्लीट कर दिया है। अगर एमेट को आप लोगों को ठीक से समझना है ना और भी कुल कुल चीज़ें समझनी है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एमेट पे जा सकते हैं, Emmet Cheatsheet, और यहाँ पर आप आके पढ़ सकते हो कि आप लोगों का एमेट किस तरीके से काम करता है। यहाँ पर मैं ये वाला ही यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग देख रहे हो U L greater than L I multiply by five. तो बेसिकली ग्रेटर देन से क्या होता है, आपके चाइल्ड बनते हैं। यहाँ पर देखो चाइल्ड बनाने के लिए आप ये वाला साइन यूज़ करते हो। एंड then अगर आप लोगों को किसी भी एलिमेंट को बार बार मल्टीप्लाई करना है किसी भी टैग को, तो उसके लिए आप मल्टीप्लाई लगा के उतने टाइम उसको मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो एल आई यहाँ पर पाँच बार मल्टीप्लाई हो गया है। इस टाइप के और भी एमेट के अंदर कुल कुल चीज़ों को हम समझ रहे होंगे इस कोर्स के दौरान। तो आप लोग चाहो तो खुद भी यहाँ पर आके इसे समझ सकते हो और अपने कोडिंग को थोड़ा फास्टर कर सकते हो, या फिर हम पूरे इस कोर्स के अंदर चीज़ें सीख ही रहे होंगे धीरे धीरे करके। ठीक है, वापस अपनी वेबसाइट पे आते हैं और यहाँ पर आप देख रहे हो कि चार खाली एल आईज मुझे दिख रहे हैं। ठीक है, ये चार खाली एल आईज हैं और इनके अंदर अगर हम कुछ चीज़ें लिखें, सपोज करो यहाँ पर इंग्लिश के अंदर सब्जेक्ट्स हो सकते हैं जैसे कि वर्ब्स, हिट करो टैब एंड then नीचे वाले पे आ जाओगे आप अपने आप, नाउन्स, हिट करो टैब, यहाँ पर सपोज करो ग्रामर, एंड then यहाँ पर आएंगे तो ये अपने आप ही लिखा आ गया उसी टाइम पर। आप लोग फर्दर और भी नेस्टिंग कर सकते हो, मतलब ग्रामर्स के अंदर चाहें तो हम और फर्दर नेस्टिंग कर सकते हैं, उसके लिए कुछ नहीं करना। अगेन भाई यही वाला कंसेप्ट बार बार फॉलो होता रहेगा। तो इस वाले ग्रामर्स के अंदर आए आप और सपोज करो इसके अंदर आपको एक ऑर्डर लिस्ट बनानी है ol, और इसके अंदर li जो है वो सपोज करो दो ही हैं। तो इसके बाद बस आपको ग्रामर्स में आना और यहाँ पर आप लिख सकते हो, और इस तरीके से हम यहाँ पर आएंगे तो ग्रामर्स के अंदर आपको दो चीज़ें और दिख रही हैं। तो इस तरीके से हमारी नेस्टिंग काम करती है। आप लोग यहाँ पर एल आईज के अंदर सिंपल सेंटेंसेस के बजाय कुछ भी चीज़ें डाल सकते हो, मतलब आप चाहो तो यहाँ पर एच वन भी डाल सकते हो, फ़र्क नहीं पड़ता। और अब क्या होगा कि आपका जो एच वन है वो एक एल I tag बन जाएगा। यहाँ पर देख रहे हो ये वर्ब जो एक लिस्ट आइटम था ये एक एच वन की फॉर्म में हमें दिख रहा है। तो आप लोग किसी भी चीज़ को एक लिस्ट आइटम बना सकते हो, आप लोग इमेज को भी एक लिस्ट आइटम बना सकते हो, आप लोग पैराग्राफ्स वगैरह को किसी भी चीज़ को एक लिस्ट आइटम बना सकते हो, फ़र्क नहीं पड़ता। हम इसको वापस ठीक कर देते हैं। अब बात कर लेते हैं कुछ एट्रीब्यूट्स की। तो पहला एट्रीब्यूट होता है हमारे पास रिवर्स्ड। इसकी हेल्प से आप लोग रिवर्स कर सकते हो, मतलब नंबरिंग को रिवर्स कर सकते हो। तो जैसे आप आ, किसी भी लिस्ट आइटम को डालते हो तो वन टू थ्री करके दिखता है। रिवर्स्ड एट्रीब्यूट सेट करने से आपके वो थ्री टू वन करके दिखाई देगा, बेसिकली रिवर्स होकर दिखाई देगा। एक हमारे पास स्टार्ट एट्रीब्यूट होता है, इसकी हेल्प से आप लोग डिफाइन कर सकते हो कि आप लोगों की लिस्ट आइटम की नंबरिंग स्टार्ट कहाँ से होनी चाहिए। तो आप बता सकते हो कि चार से स्टार्ट होना चाहिए, तो फोर फाइव सिक्स सेवन ऐसे स्टार्ट होगा आपका बेसिकली। एंड then एक आपके पास टाइप होता है, तो आप लोग डिफाइन कर सकते हो कि आपकी जो नंबरिंग है वो आप लोगों की न्यूमेरिकल है या फिर रोमन कैरेक्टर्स के अंदर है, ये सब। इन सबको अगर आप लोगों को और ज़्यादा जानना है तो इसके लिए आप लोग एम डी एन खोल सकते हो। तो हम यहाँ पर खोलते हैं M D N, M D N ordered list, और यहाँ पर हम आके पूरा का पूरा पढ़ सकते हैं इसके बारे में कि कैसे आपका ol काम कर रहा है और इसके अंदर जो एट्रीब्यूट्स हैं वो किस तरीके से काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख रहे हो एक रिवर्स एट्रीब्यूट है, एक स्टार्ट एट्रीब्यूट है और एक टाइप एट्रीब्यूट है। टाइप एट्रीब्यूट के अंदर आप ये ये चीज़ें डाल सकते हो। ए डालोगे तो स्मॉल केस कैरेक्टर आ जाएंगे, तो इसको जरा डाल के देखते हैं, पहले टाइप को डाल के देखते हैं। तो करना क्या है, आपको ऑर्डर्ड लिस्ट में आना है, क्योंकि ये ऑर्डर्ड लिस्ट का एट्रीब्यूट है, ये li का एट्रीब्यूट नहीं है, तो आपको ol के अंदर ही ये एट्रीब्यूट डालना होगा। तो यहाँ पर आप आके लिख सकते हो टाइप, इक्वल्स टू, और यहाँ पर देख रहे हो अपने आप ही वी एस कोड के अंदर सपोर्ट मिल रहा है। इसके अंदर हम सपोज करो स्मॉल ए लिखते हैं और उसके बाद यहाँ पर आते हैं अपनी वेबसाइट के अंदर, तो आपको ए बी सी इस तरीके से नंबरिंग होते हुए दिख रही है। इसके अलावा और भी चीज़ें होती हैं, जैसे आप सपोज करो इसको अगर स्मॉल आई लिख दोगे तो स्मॉल रोमन न्यूमरल्स आ जाएंगे, कैपिटल आई लिख दोगे तो अपर केस रोमन न्यूमरल्स आ जाएंगे। इसको मैं कर देता हूँ कैपिटल आई, और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये one two three capital Roman numerals के अंदर हमें दिख रही है नंबरिंग। अगला एट्रीब्यूट भी देख लेते हैं विच इज़ स्टार्ट. स्टार्ट को हम डिफाइन कर सकते हैं। सपोज करो ये जो नीचे वाला ऑर्डर्ड लिस्ट है इसके अंदर मैं डिफाइन कर देता हूँ कि जो स्टार्ट है वो थ्री से हो रहा है। तो अब क्या होगा, ये जो पार्ट ऑफ स्पीच है ये हमारा थ्री होगा एंड देन ट्रांसलेशन ये वाला हमारा फोर होगा। आपको याद रखना कि ये सिर्फ ol में काम करेगा, ul में काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर देख रहे हो पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर ये हमारा थर्ड पॉइंट हो गया और ये ट्रांसलेशन हमारा फोर पॉइंट हो गया, तो ये हमारा स्टार्ट होता है। इसके अलावा हमारे पास एक होता है रिवर्स, जो मैंने आपको बताया था रिवर्स। तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं कि किसी भी ol टैग को हम बता सकते हैं कि रिवर्स से स्टार्ट होना चाहिए। तो रिवर्स इक्वल्स टू आपको लिखना है ट्रू। इससे क्या होगा कि ये वाला फ्लैग सेट हो जाएगा और आपकी नंबरिंग थ्री से स्टार्ट हो जाएगी, तो थ्री टू वन, ठीक है, इस तरीके से आपकी नंबरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो यही कुछ एट्रीब्यूट होते हैं। अब आपको करना क्या है, आपको इस वेबसाइट पे आना है Blockchain Wiki के ऊपर और इसके ऊपर ढूंढना है आपके पास ऑर्डर्ड लिस्ट और अनऑर्डर्ड लिस्ट कहाँ पर है। जैसे आप देख रहे हो ये एक ऑर्डर्ड लिस्ट है, इसको आप लोग चाहो तो रेप्लिकेट कर सकते हो। यहाँ पर एक नीचे एक अनऑर्डर्ड लिस्ट है, इसको भी आप लोग चाहो तो रेप्लिकेट कर सकते हो अब ईजिली। तो बेसिकली आपको वेबसाइट को ज़्यादा से ज़्यादा क्लोन करने पर ध्यान लगाना है और यहाँ पर ढूंढना है आपको कि कहाँ पर आपको ऑर्डर और अनऑर्डर्ड लिस्ट मिल रही है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो सी ऑल्सो वाले सेक्शन को आप लोग बड़े ईजिली ही रेप्लिकेट कर सकते हो। इसके अंदर ये आपके पास लिस्ट आइटम्स हैं जो कि एक अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर फॉर्म हो रखे हैं। तो आप लोग ये जाके बनाओ, इसके बाद अगली वीडियो हम देखेंगे किस तरीके से आपकी टेबल्स काम करती हैं HTML के अंदर।